हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम किस तरीके से अपने Instagram के अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको टेम्परेरी डिलीट करके नहीं दिखाऊंगा, आज की इस वीडियो में आपको permanently डिलीट करके दिखाऊंगा आप किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। डिलीट करने का आपका अपना कुछ रीजन हो सकता है। आजकल तो वैसे भी लोग बाग मैनी अकाउंट्स रखते हैं बना करके। आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही इजी तरीके से अपना Instagram के अकाउंट को permanently डिलीट कर सकते हैं। आप बताना चाहते हैं आप किस रीजन से अपने अकाउंट को डिलीट कर रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको इस तरह के कंटेंट हमारे यूट्यूब चैनल पर देखने को मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
सबसे पहले आपको अपने Instagram Account को ओपन कर लेना है और जैसे ही आप अपने Instagram Account को ओपन करते हैं आपको यहाँ पर आपकी प्रोफाइल का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर एक थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, आपको स्क्रॉल करके इसके बॉटम में आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा हेल्प, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर भी कई सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, report a problem, account status, help centre, privacy and security help. तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर हेल्प सेंटर पर क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पर हेल्प सेंटर पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पर दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत ही ईजी तरीके से अपने Instagram के अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो आगे वीडियो में बने रहिए। तो आगे हमें क्या करना है, आपको सिंपली थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पर थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैनेज your account, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर भी काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। आपको यहाँ पर डिलीट योर अकाउंट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाता है, हमें यहाँ पर कौन से ऑप्शन को चूज़ करना है, कौन से को चूज़ नहीं करना है। तो हमें तो यहाँ पर अपने Instagram के अकाउंट को डिलीट करना है, तो हमें यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन को चूज़ करना है। अब यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड आ कॉपी। आपने जो भी पोस्ट किए हैं, जो भी Instagram पे आपने अपनी पोस्ट की हैं, अगर आप अपने Instagram Account को डिलीट करने से पहले अगर आपको चाहिए अपने पोस्ट, अपने फ़ोटो, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पर भी कोई डिलीट करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी कोई डिलीट करने का ऑप्शन नहीं है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें वापस से ऊपर आ जाना है और हम यहाँ पर क्लिक करेंगे temporarily deactivate your Instagram account. आपको सिंपली इस वाले एरो पर क्लिक कर देना है।
अब जैसे ही आप यहाँ पर temporary deactivate your Instagram account पर क्लिक करते हैं तो आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा डिलीट your Instagram account, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर भी टेम्परेरी डीएक्टिवेट your account का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो हमें तो अपना अकाउंट Permanently डिलीट करना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा एंड्रॉयड ऐप हेल्प, तो आपको इस एरो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर मोबाइल ब्राउज़र हेल्प पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप मोबाइल ब्राउज़र हेल्प पर क्लिक करते हैं आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल चुका होगा डिलीट योर अकाउंट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर डिलीट योर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ये आपसे पूछता है आप अपने Instagram Account को क्यों डिलीट करना चाहते हो। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं why do you want to delete, आगे मेरे Instagram Account का नाम है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको इस एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आपका जो भी रीज़न हो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टू मैनी एड्स पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं ऑप्शन को चूज़ कर लेता हूँ आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। आपको यहाँ पर अपने Instagram Account को डिलीट करने से पहले यहाँ पर अपने पासवर्ड को फिल करना है, तभी आप अपने Instagram Account को डिलीट कर पाएंगे। अगर आपको पता नहीं है आपके Instagram Account का पासवर्ड क्या है तो आप सिंपली आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर पासवर्ड फिल कर देना है और यहाँ पर नीचे आपको डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा और मेरे अकाउंट का नाम है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करके छोड़ देना। तो जैसे ही आप यहाँ पर डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करके छोड़ देते हैं तो आपका यहाँ पर 30 दिन के अंदर Permanently आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। अगर आपका माइंड चेंज हो जाता है उन 30 दिन के अंदर, आप सोचते हैं मुझे अपना Instagram Account delete नहीं करना है, तो आपको ऐसे में क्या करना है, 30 दिन से पहले पहले आपको अपने पासवर्ड को री एंटर करना है और अपने अकाउंट को आप चला सकते हैं। तो भाई मुझे अपने अकाउंट को डिलीट नहीं करना है इसलिए मैं डिलीट नहीं कर रहा हूँ, मुझे आपको बताना था, मैंने आपको बता दिया है। आप इस तरीके से अपने अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं।
होप आपका Instagram Account delete हो गया होगा, वो तो आपको पता है आपने किस रीजन से अपने अकाउंट को डिलीट किया है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो भी बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट जरूर करें, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।